हेलो एवरीवन, मैंने जैसे आपको प्रॉमिस किया था कि हम हर एक बुक का जो UPSC commerce optional की बुक है उसकी जर्नी से आपको ओवरव्यू कराएंगे, ताकि आप अपनी डिसीजन मेकिंग खुद कर सकें कि क्या इस बुक के बाद आपको कोई और बुक लेने की ज़रूरत है, क्या ये बुक है या नोट्स हैं। ऐसे कई सारी क्वेरीज जो हैं स्टूडेंट रेगुलरली पूछते हैं, तो मैं आज आपको इस बुक के थ्रू गो थ्रू कराऊंगी ताकि आप अपनी डिसीजन मेकिंग ले सकें। ठीक है, तो ये एक कंप्लीट बुक है, नोट्स नहीं है, ये एक बुक है कम्प्लीटली और स्पेसिफिकली UPSC commerce optional के लिए है। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं हमारी बुक। और टेन सब्जेक्ट्स हैं आपके एग्ज़ाम में, तो हर एक सब्जेक्ट्स पे एक सेपरेट बुक क्रिएटेड है। हम कई बुक्स का एनालिसिस ऑलरेडी कवर अप कर चुके हैं, आप चाहें तो उन्हें भी रेफ़र कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारी Audit की बुक है। तो चलिए हम पहले देखते हैं हमारे सिलेबस को कि भाई हमारे सिलेबस के जो पॉइंट्स हैं वो कवर अप हुए हैं कि नहीं हुए हैं। सबसे पहला आपका कंपनी Audit में है आपका audit related to divisible profit, dividend, special investigation and tax audit. तो हम देख लेते हैं audit related to divisible profit and dividend एक साथ है, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन सेपरेटली है और टैक्स Audit सेपरेटली है। फिर बैंक की Audit है, इंश्योरेंस है और एन पी ओ है। तो हम देख सकते हैं audit of bank, insurance and N P O में आपके charitable society, trust and organisation. तो ये आपकी Audit की बुक है। ठीक है, तो हम देख सकते हैं, हम पहले ही चैप्टर देख रहे हैं कि देखिए एम्पल स्पेस है आपको, आप आराम से अपने कोई भी न्यूज़ रिलेटेड नोटिंग्स है या कोई एक्स्ट्रा आपके जो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस में फर्दर पॉइंट्स हैं आप उसे प्रॉपरली इसी एरिया में मेंशन कर सकते हैं। सेपरेट नोट्स या बनाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। देखिए हम पहले देख सकते हैं डिविजिबल प्रॉफिट है। हमने ये देख लिया कि सिलेबस में जितने हमारे पॉइंट्स थे वो कवर अप किए गए हैं, लेकिन अब वो कवर अप कैसे किए गए हैं हम उस जर्नी के थ्रू चलेंगे कि कैसे उन्हें डिटेल में कवर अप किया गया है। ठीक है, तो हमने ये देखा पहले ही हमारा डिविजिबल प्रॉफिट है, तो डिविजिबल प्रॉफिट की मीनिंग एक्सप्लेन की गई है, प्रॉफिट की मीनिंग एक्सप्लेन है। ठीक है, लॉ जो है जजमेंट भी मेंशन किया गया है जहाँ पे रिक्वायरमेंट है। ठीक है, डिटरमिनेंट्स क्या होते हैं डिविजिबल प्रॉफिट के। ठीक है, लीगल एस्पेक्ट्स भी कनेक्ट किए गए हैं यहाँ पे, लीगल डिसीजन एंड ऑल। ठीक है, और फिर सेपरेटली डिविडेंड एक्सप्लेन किया गया है, टाइप ऑफ डिविडेंड हो गया आपके, इंटरिम डिविडेंड आपको एक्सप्लेन किया गया है सेपरेटली डिटेल में। तो आप देख सकते हैं कि बेसिक से कवर अप कराया गया है। तो आप ये तो कॉन्फिडेंस हो सकते हैं कि आपकी जो जर्नी है इस UPSC प्रिपरेशन की, ये डायरेक्ट आपको UPSC लेवल के एग्ज़ाम के पॉइंटर्स नहीं दे रहा है, आपको बेस से कवर अप करा रहा है ताकि आप उसे बेस से समझ सकें। ठीक है, तो declaration of dividend section one twenty three companies act के अकॉर्डिंग भी मेंशन कर दिया गया है। Proper margin and spaces mention है। ठीक है, आप देख सकते हैं। तो एक एम्पल स्पेसेस है, प्रेजेंटेशन क्लियर है और आपके हेडर में प्रॉपर स्पेस है, फुटर में प्रॉपर स्पेस है कि अगर आप अपनी कोई एक्स्ट्रा नोटिंग करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि सेक्शन जो है दिया, उसके बाद डिपॉजिटिंग ऑफ डिविडेंड को सेपरेटली देखिए हेडिंग्स भी काफ़ी बोल्ड हैं ताकि आपके माइंड से और क्विक कवरेज के चक्कर में कोई भी पॉइंटर्स आपसे मिस ना हो, ठीक है। तो पेमेंट ऑफ डिविडेंड को देखिए कवर अप कराया गया है separately. Punishment for failure to distribute dividend, तो सारे ऐसे पॉइंट्स हैं, रिवोकेशन है। फिर कंपनीज एक्ट के अंदर एक नोट के फॉर्म में सेपरेटली मेंशन कर दिया गया है। ये आपके जैसे मेंस में क्वेश्चन आते हैं उसी फॉर्म में इसे बुलेट्स में कवर अप मेन मेनली जो है आपको करवा दिया गया है। ऐसे देख सकते हैं हम सेक्शन वाइज जो है कवर अप है, फंड में कैसे डिपॉजिट करना है, ठीक है। तो ये हमने एक ओवरव्यू लिया कि कैसे आपको बेस से ये कनेक्ट कर रहा है, ठीक है। हम एक और जंप कर जाते हैं, बैंक Audit खुल गया हमारे सामने, तो हम बैंक Audit देख लेते हैं। इंट्रोडक्शन कराया गया है, उसके बाद टाइप्स ऑफ बैंकिंग इंस्टीट्यूशन क्या है, मेजर उनके फंक्शन क्या है, उसके बाद रेगुलेटरी फ्रेमवर्क क्या है, कौन कौन से एक्ट जो है एप्लीकेबल होगा। काफ़ी मदद मिल जाती है कई बार आप ये लीगल टर्म्स और उनके रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। फिर टाइप्स ऑफ बैंक Audit क्या होते हैं, concurrent, internal and statutory audit के बारे में जो है ब्रीफ एक्सप्लेन किया गया है। Audit रिपोर्ट का रोल यहाँ पे है, उसमें भी डिटेल मेंशन कर दी गई है आपको। फॉर्मेट क्या होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपका रिपोर्टिंग वगैरह दिया है। Audit के सेपरेट पॉइंटर्स हैं, ठीक है, स्टेजेस दिए हुए हैं, सारी चीज़ें स्पेसिफिकली मेंशन की गई है। देखिए काफ़ी डिटेल में है ताकि आपकी आंसर राइटिंग में आपको इससे मदद मिल सके, ठीक है। एडवांसेस को सेपरेटली कवर अप किया गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। एडवांसेस को सेपरेटली हम देख रहे हैं, काफ़ी लंबा। एग्रीकल्चर एडवांसेस को भी सेपरेटली कवर अप किया गया, फिर रेवेन्यू आइटम्स को अलग से कवर अप किया गया है। तो आप देख सकते हैं कि सारे जो ये आपके पॉइंटर्स हैं काफ़ी डिटेल में कवर अप किए गए हैं। चेकलिस्ट आपको प्रोवाइड कर दी गई है कि Audit में आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी चाहिए। तो अब आपने देखा कि आपका पहला तो सिलेबस में जितना पार्ट है वो इंडेक्स में मेंशन है, जो मेनली कंसर्न होता है कि अंडर वन रूफ सारी चीज़ें मिल जाए। सेकेंड प्रॉब्लम होती है कि आपको बेसिक से कनेक्ट होना चाहिए, तो आप देख सकते हैं सारी चीज़ें बेसिक हैं। और चेकलिस्ट देने के बाद ये भी बता दिया गया कि एज एन ऑडिटर आपको क्या चेकलिस्ट बनानी चाहिए, तो एक वो भी आपको आंसर राइटिंग में काफ़ी मदद मिलेगी। प्लस आप टॉप में जो है हेडर एंड फुटर दोनों में मार्जिन आप देख सकते हैं, जहाँ पे आप अपने सेल्फ नोट्स बना सकते हैं, अपने जो है न्यूज़ रिलेटेड बातों को इंक्लूड कर सकते हैं। आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो आंसर राइटिंग से रिलेटेड कुछ पॉइंटर्स लिखना चाहते हैं तो वो भी मेंशन कर सकते हैं आप। तो आप ये देख सकते हैं कि क्या आपको इसके अलावा कोई और जो स्टूडेंट क्वेरी करते हैं कि बुक रेफ़र करनी चाहिए, तो ये I think आज के इस एनालिसिस के बाद आप डिसाइड कर पाएंगे कि क्या इस बुक को ऑप्ट करने के बाद आपको कोई और बुक की नीड है भी कि नहीं। क्योंकि आप देख सकते हैं डिफरेंट लॉज एंड एक्ट जो आपने बैंकिंग में देखा, मैं आपको एक बार कनेक्ट करा देती हूँ। और आप ये सारी चीज़ में भी, ये एक्सप्लेनेशन में भी ये स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटेड को, को भी कवर अप कर रहे हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे, ताकि आपका आंसर एक वेटेड आंसर बन सके, एक क्वालिटी आंसर बन सके। डिफरेंट एक्ट्स के बारे में सेपरेटली इंक्लूड किया गया है कि आ, जो हैं आपके बैंकिंग सेक्टर को क्या इम्पेक्ट करता है। तो आप ये देख सकते हैं कि ये जो बुक है, जो मेन कंसर्न होता है स्टूडेंट का, इन्वेस्टिगेशन पे काफ़ी डिटेल में कवरेज किया गया है, तो हम आ, देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो मेनली कंसर्न होता है कि क्या पूरा सिलेबस कवर्ड है, हमारे जो सिलेबस में पॉइंट है वो सारे पॉइंटर्स कवर हैं, तो हमने देखा वो सारे पॉइंटर्स जो हैं यहाँ पे कवर हैं सिलेबस के। सेकंड जो क्वेरी रहती है कि क्या बेस से कवर है या जंप करा दिया गया है एक्सपर्टीज़ लेवल पे, तो वो भी आपको मैंने कनेक्ट करा दिया कि बेसिक से कवर कवरेज है, तो बेसिक्स के लिए आपको कोई सेपरेट बुक की लेने की ज़रूरत नहीं होगी। दूसरा, प्रेजेंटेशन बिल्कुल क्लियर है, काफ़ी क्रिस्टल क्लियर प्रेजेंटेशन है। हेडर फुटर में सेपरेटली स्पेसेस मेंशन है और हर एक चैप्टर के साथ वन पेज सेपरेटली मेंशन आपको जहाँ पे हेडिंग दी हुई है वो मेंशन है, ताकि आप अपनी सेल्फ नोट्स अगर कुछ बनाना चाहें, न्यूज़ के कुछ पॉइंटर्स ऐड ऑन करना चाहें तो वो एक ही बुक में रखें। सेपरेट मल्टीपल बुक्स या नोट्स बनाए नहीं, ताकि उसमें भी उसे ढूंढने में, उसे ऑर्गेनाइज करने में टाइम वेस्ट होता है। हमारी मैक्सिमम कोशिश है कि आप इससे मैक्सिमम आउटपुट गेन कर सकें। सेपरेट सब्जेक्ट के लिए सेपरेट बुक्स हैं। एक बुक में आपने एक बुक को कवर अप कर लिया तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि चलो मेरी एक बुक कवर अप हो गई है, और आप उसे मल्टीपल रिवीजन दे करके उसे कॉन्क्लूड कर सकते हैं। ठीक है, प्रेजेंटेशन फॉर्म में भी आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लियर मेंशन है, कोई भी चीज़ हैपहज़ार्ड फॉर्म में नहीं है। हेडर फुटर में प्रॉपर स्पेस है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो अब मेरे हिसाब से मैंने आपको हेल्प कर दी इस बुक की ओवरव्यू। मैंने जैसे आपको प्रॉमिस किया था कि हम हर एक बुक का एनालिसिस करेंगे, तो मैंने आपको हेल्प की, आपको एक इस जर्नी से लेके गई। स्टिल आपकी कोई क्वेरी अनआंसर्ड रह जाती है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ठीक है, बुक परचेज़ करने की क्वेरी जनरली स्टूडेंट रेस करते हैं, तो हम सिर्फ एक इंडियन कंपनी के थ्रू ही इसे प्रोवाइड कर रहे हैं, फ्लिपकार्ट के थ्रू। एंड फ्लिपकार्ट में भी ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा कॉस्ट पे होगी, क्योंकि फ्लिपकार्ट के खुद के जो कमीशन चार्जेस और उनकी पैकेजिंग कॉस्ट वो वहाँ पे वैल्यू ऐड हो जाएगा। और अगर आप इसे डायरेक्ट बाय करना चाहते हैं तो आप टीम को व्हाट्सएप कर सकते हैं या उनसे चैट के थ्रू बाय कर सकते हैं। ठीक है, हमारा जो स्पेसिफिक नंबर है केवल वहीं पे अवेलेबल है, किसी और सेपरेट नंबर्स पे हम अवेलेबल नहीं है, क्योंकि कई बार स्टूडेंट्स का ये भी रिव्यू आता है कि मैम कहीं और ना हो जाए, उनको नर्वसनेस होती है, तो आपको एक सेपरेट नंबर मेंशन है उसी में जो आपको यूट्यूब पे भी मिल जाएगा, वहाँ से लेके आप डायरेक्ट बाय कर सकते हैं। तो आपने अगर आपने डायरेक्ट बाय किया तो आपको फ्लिपकार्ट के जो कमीशन और पैकेजिंग कॉस्ट है वो आपको वहाँ पे नहीं लगेंगी, तो वो आपकी कॉस्ट सेविंग हो जाएगी। एंड सेकेंड बेनिफिट जो है, आपको डायरेक्ट बाय करने पे आपको एलिजिबल प्रोग्राम्स के साथ न्यूज़ का सपोर्ट एवरी मंथ मिलेगा, एन सी ई आर टी का कवरेज है, इमेज की लर्निंग, इमेज के थ्रू रिवीजन करने का प्रोग्रेस, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी। सो I hope मैंने आपको हेल्प की कि आप डिसाइड कर सकें कि ऑडिटिंग के केस में क्या ये बुक आपके लिए सफिशिएंट है। ठीक है, तो आप अपने कोई डाउट्स या कोई क्वेरीज अनआंसर्ड रहते हैं तो आप उसे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमारे साथ शेयर करें, हम उसे डेफिनेटली कवर अप करेंगे। ऐसे ही और सारी बुक्स का भी एनालिसिस लेकर के आऊँगी, कई सारी बुक्स का कवर अप हो चुका है, ऑल टेन बुक्स का मैंने प्रॉमिस किया है, तो मैं सारी की सारी टेन बुक्स का एनालिसिस आपके सामने लेकर के आऊँगी। आप उसे रेफ़र करें और आपको लगता है कि आप इसे जो है आपकी ये जो सपना है UPSC का, ये commerce optional is only a part, उसे पाने में मदद करेगा, तो आप प्लीज़ उसका मैक्सिमम बेनिफिट उठाएं। सो, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में हम नेक्स्ट बुक एनालिसिस के साथ। Till then take care, bye bye.